Bhopal से बड़ी खबर, जहां बांग्लादेशी आतंकियों के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। Madhya Pradesh में जिहाद भड़काना चाहते थे आतंकी। बड़ा खुलासा हुआ है आतंकियों के मामले में। Madhya Pradesh के युवाओं को आतंकी भड़काने का काम कर रहे थे। एमपी में शरिया कानून लागू करवाने के लिए युवाओं को भड़काने का काम ये आतंकी कर रहे थे। NIA ने अपनी चार्जशीट में इसका उल्लेख किया है। NIA ने आतंकवादियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। मार्च में पुलिस ने जेएमबी के छह आतंकियों को गिरफ्तार किया था। बड़ा खुलासा हुआ है बांग्लादेशी आतंकियों के मामले में। पूछताछ में पता चला है युवाओं को भड़काने का काम करते थे। NIA ने आतंकवादियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है।
Madhya Pradesh के अंदर आप और आपके माध्यम से ये बात जनता तक पहुंचनी चाहिए कि कोई आतंकवादी अपना सर नहीं उठा पाएगा, हम उसका सर कुचल देंगे। Madhya Pradesh में किसी भी असामाजिक तत्व को इस तरह के कृत्य की इजाजत नहीं मिल सकती। ये शिवराज सरकार है, कानून का राज।
चलिए रुक करेंगे हमारे संवाददाता आकर्ष शर्मा का। इस खबर पर अधिक बातचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए। आकर्ष, ये बड़ा खुलासा हुआ है बांग्लादेशी आतंकियों की जो गिरफ्तारी हुई थी, भड़काने का काम कर रहे थे युवाओं को, और क्या कुछ जानकारी?
दीपक, हम NIA ने अपनी जांच पूरी कर ली है और जो चार्जशीट है वो पेश की है और चार्जशीट में स्पष्ट तौर पर लिखा गया है कि जो जो jamaat-e-mujahideen के आतंकी हैं वो शरिया कानून जो है वो लागू कराना चाहते थे। यही कारण है कि Madhya Pradesh में वो यहाँ पर ठहरे हुए थे और युवाओं को खासकर टारगेट कर रहे थे, उनका माइंड वॉश कर रहे थे। यदि मैं बात करूँ तो मार्च दो हज़ार इक्कीस में इनकी गिरफ्तारी हुई थी। चार आतंकी भोपाल से गिरफ्तार हुए थे और उसके बाद विदिशा और अन्य राज्यों से मिलाकर टोटल छः जो है आतंकियों की गिरफ्तारी की गई थी, जिसमें तीन बांग्लादेश के हैं और तीन उनके मददगार थे। उनको भी यू ए पी ए एक्ट, मतलब जो आतंकी गतिविधियों में जो लोग शामिल होते हैं सख्त से सख्त उनको सजा दिलाई जाए। यही कारण है कि इन सख्त धाराओं के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब चार्जशीट पेश की गई है तो उसमें लिखा बताया गया है कि ये शरिया कानून जो है Madhya Pradesh में और देश में लागू कराना चाहते थे, लोगों को भड़काना चाहते थे, जिहाद फैलाना चाहते थे। यही कारण है कि इसी उद्देश्य के साथ जो आतंक बांग्लादेश का कट्टरपंथी आतंकवादी संगठन है उससे जुड़े हुए जो मेंबर है बांग्लादेश से होते हुए यूपी होते हुए बिहार होती है Madhya Pradesh पहुंचे और राजधानी भोपाल में उन्होंने एक गढ़ बनाया, क्योंकि सबसे ज्यादा Madhya Pradesh को सेफ जोन बना, बना माना जाता है। यहाँ पर वो जंक्शन के तौर पर यूज करते हैं, यहाँ आते हैं, लोगों का माइंड वॉश करते हैं और जब भी वारदात को अंजाम देना होता है तो वो अन्य जगहों पर अन्य राज्यों में जाते हैं, चाहे वो मुंबई हो दिल्ली हो, वहां पर जाके वारदातों को अंजाम देते हैं।
हम्म
अब भोपाल को बहुत सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके से चार्जशीट पेश हुई है उसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि जिहाद को वो फैलाना चाहते थे और शरिया जो कानून है उसको लागू कराना चाहते थे।
जी
तो बहुत महत्वपूर्ण बात है अब यहाँ की एजेंसियों के लिए, पुलिस के लिए और NIA के लिए और ए टी एस के लिए कि भोपाल पर खासकर नजर रखी जाए कि यहाँ पर इस तरह की गतिविधियों में शामिल रहने वाले लोग अब यहाँ पर पैर न पसार सकें।
चलिए, बहुत शुक्रिया आपका आकर्ष, इस खबर पर हमारे साथ जुड़ने के लिए, बातचीत करने के लिए।
दीपक।
तो बड़ी सफलता हम इसे कहेंगे। राजधानी भोपाल में जिस तरह से मंसूबों को कामयाब करने की आतंकी कोशिश कर रहे थे लेकिन हो नहीं पाए।